हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का Teju warge vlog में स्वागत है। गर्मी के मौसम में सुबह के दस बज चुके हैं और अभी हम पहुंच चुके हैं tamtora के vanabhyaran में। इस जगह को जंगली जानवरों के सुरक्षा के लिए बनाया गया है। अभी हमने हमारी जो बाइक है उसे गेट के बाहर ही रख दिया है और यहाँ का जो बाहर का व्यू है उसे हम आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, जो बाउंड्री के लिए घेरा दिया गया है उसमें जंगली जानवरों का चित्र बना दिया गया है। जहाँ तक ये बाउंड्री गई है इसमें जंगली जानवरों के चित्र बनाए गए हैं और उन्हीं जानवरों के चित्र बनाए गए हैं जो इस जंगल में पाए जाते हैं। ये देखिए, बाहर से आने वाले पर्यटकों के लिए आराम करने के लिए कुछ इस तरह की जगह बना दी गई हैं। अंदर भी बहुत सारे ऐसे जगह बनाए गए हैं जो आपको अंदर जाके दिखाएंगे। तो चलिए चलते हैं अभी गेट के अंदर और आप लोगों को दिखाते हैं अंदर क्या-क्या चीज़ें बनाई गई हैं। और ये देखिए, यहाँ के जंगलों में तेंदुआ भी पाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अभी हम चलते हैं गेट के अंदर और आप लोगों को दिखाते हैं यहाँ का व्यू। यहाँ अंदर जाते ही बाहर में साइड में एक तालाब देखने को आपको मिल जाएगा और यहाँ पे लिखा हुआ है तालाब में मछली मारना मना है। यहाँ पर मछली पकड़ना मना है तालाब में। तालाब के किनारे किनारे यहाँ पे घेराव दे दिया गया है और तालाब के उस साइड भी कुछ जगह बना दिए गए हैं पर्यटकों के लिए। और अभी हम अंदर जाएंगे। आप देख सकते हैं अंदर में बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए गए हैं। और ये देखिए, तालाब के किनारे बाउंड्री के साइड में ही बैठने के लिए इस तरह की बहुत सारी जगह बना दी गई हैं। और इस साइड का नज़ारा कुछ इस तरह से है। यहाँ पे छोटे-छोटे पौधे लगाकर उसे ईंटों से घेर दिया गया है। और अभी हम आगे चलते हैं और आगे चलकर यहाँ का जो सीन है आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए, इस साइड भी उसी तरह बना दिया गया है ईंटों से घेर के। यहाँ के सभी पेड़ों में वाइट और रेड रंग का जो कलर है वो लगा दिए गए हैं। ये देख सकते हैं, वाइट और रेड रंग का जो कलर लगाया गया है इन पेड़ों में। यहाँ पे टेबल के साथ चार लोगों के बैठने के लिए जगह बना दी गई है। ये जगह मेन रोड से लगभग चार किलोमीटर अंदर है और ये लोग यहाँ के देख रेख के लिए यहीं पे रहते हैं। मैं इस जगह को नौ साल बाद आया हुआ हूँ और अभी भी बहुत सारी चीज़ें वैसी ही हैं जैसे नौ साल पहले थीं। इस तरफ के कुछ पौधे बड़े हो चुके हैं और यहाँ के पेड़ों में लिखा हुआ है वनों का दुश्मन राष्ट्र का दुश्मन। आगे चलते हैं, आगे क्या-क्या है वो सब आप लोगों को दिखाते हैं। मेरे साइड में ये देखिए, जे जे बंगला के नाम से बनाया गया है और सीधा उस साइड में एक बहुत बड़ा कुआं है।
और इस साइड का नज़ारा भी थोड़ा देख लीजिए, तालाब का नज़ारा और बैठने के लिए कुछ अलग डिजाइनिंग के साथ कुछ चीज़ें बनाई गई हैं। आगे में एक पुराना वाला रूलर मशीन पड़ा हुआ है और साइड में जंगल को घेरने के लिए लोहे से बना जाली बहुत सारे हैं और ये हेड पंप।